प्रश्न एक, भारत में सबसे संपत्ति वाला राज्य कौन है? Option A Tamil Nadu, option B Maharashtra, option C Kerala, option D Karnataka. सही उत्तर है ऑप्शन बी महाराष्ट्र। प्रश्न दो, भारत का कितना प्रतिशत आबादी कृषि उद्योग पर निर्भर है? ऑप्शन ए साठ प्रतिशत, ऑप्शन बी सत्तर प्रतिशत, ऑप्शन सी अट्ठावन दशमलव नौ प्रतिशत, ऑप्शन डी अन्य। सही उत्तर है ऑप्शन सी अट्ठावन दशमलव नौ प्रतिशत। प्रश्न तीन, राष्ट्रीय पदार्थ से सकल लाभ में कितना प्रतिशत कृषि उद्योग का योगदान है? ऑप्शन ए सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत, ऑप्शन बी सत्रह दशमलव नौ प्रतिशत, ऑप्शन सी बीस प्रतिशत, ऑप्शन डी अन्य। सही उत्तर है ऑप्शन ए सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत। प्रश्न चार, जीडीपी के आधार पर भारत का स्थान है। Option A five, option B three, option C seven, option D तेरह। सही उत्तर है ऑप्शन सी सेवन। प्रश्न फाइव, परचेसिंग पावर पैरिटी के आधार पर भारत का स्थान है। Option A four, option B nine, option C seven, option D three. सही उत्तर है ऑप्शन डी थ्री। प्रश्न छह, जीडीपी पर कैपिटा के आधार पर सबसे पहले स्थान पर कौन सा देश है? Option A Luxembourg, option B संयुक्त राज्य America, option C Qatar, option D अन्य। सही उत्तर है ऑप्शन सी कतर। प्रश्न सात, भारत में उच्चतम मानव विकास सूचकांक एचडीआई किस राज्य में है? Option A Gujarat, option B Kerala, option C Tamil Nadu, option D Maharashtra. सही उत्तर है ऑप्शन बी केरल। प्रश्न आठ, निम्न में कौन से देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है? Option A America, option B Bharat, option C चीन, ऑप्शन डी रूस। सही उत्तर है ऑप्शन बी भारत। प्रश्न नौ, आर्थिक क्रियाओं का उद्देश्य होता है। ऑप्शन ए जीविकोपार्जन, ऑप्शन बी मनोरंजन, ऑप्शन सी ए और बी, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है ऑप्शन ए जीविकोपार्जन। प्रश्न दस, जनसंख्या वृद्धि से आर्थिक विकास की गति कैसी हो जाती है? ऑप्शन ए सामान्य रहती है, ऑप्शन बी तीव्र हो जाती है, ऑप्शन सी मंद हो जाती है, ऑप्शन डी कुछ भी नहीं होता है। सही उत्तर है ऑप्शन सी मंद हो जाती है। प्रश्न ग्यारह, आर्थिक विकास की व्याख्या के विभिन्न आधार कौन कौन से हैं? ऑप्शन ए सकल राष्ट्रीय उत्पाद, ऑप्शन बी प्रति व्यक्ति आय, ऑप्शन सी आर्थिक कल्याण का आधार, ऑप्शन डी इनमें से सभी। सही उत्तर है ऑप्शन डी इनमें से सभी। प्रश्न बारह, मानव विकास सूचकांक में भारत का क्या स्थान है? ऑप्शन ए 126, Option B 127, option C 129, option D 128। सही उत्तर है ऑप्शन ए 126। प्रश्न तेरह, पहला मानव विकास सूचकांक किस अर्थशास्त्री ने तैयार किया था? ऑप्शन ए प्रो अमर्त्य सेन ने, ऑप्शन बी महबूब उल हक ने, option C doctor Manmohan Singh ने, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है ऑप्शन बी महबूब उल हक ने। प्रश्न चौदह, निम्नलिखित में प्राथमिक क्षेत्र किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए कृषि क्षेत्र को, ऑप्शन बी सेवा क्षेत्र को, ऑप्शन सी औद्योगिक क्षेत्र को, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है ऑप्शन ए कृषि क्षेत्र को। प्रश्न पंद्रह, शिक्षक द्वारा अपने पुत्र को पढ़ाना कौन सी क्रिया है? ऑप्शन ए अनार्थिक, ऑप्शन बी आर्थिक, ऑप्शन सी दोनों ही, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है ऑप्शन सी दोनों ही।
Yeah.